जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel window classes में। दोस्तों आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर, जो आपके आने वाले जितने भी एग्जाम हैं उसमें यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा बिना स्किप किए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए दोस्तों, जो वृद्ध पुरुष स्त्री असहाय हैं एवं अकेले रहते हैं उनके लिए पुलिस विभाग ने एक सेवा प्रारंभ की है जिसका नाम है। यहाँ पे नाम दिया गया है दोस्तों, क्या नाम है ये आपको बताना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। वैसे तो सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, बट पुलिस विभाग की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि पुलिस विभाग से संबंधित क्वेश्चन है। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, समर्पण सेवा। अगला क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ में नाग पंचमी किस माह में मनाया जाता है? कौन से माह में मनाया जाता है दोस्तों? सावन है, जेठ है, भादो है, आषाढ़ है, या फिर इनमें से कोई नहीं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, सावन। यहाँ पे आपको याद रखना है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। सावन के शुक्ल पक्ष पंचमी में, नाम आपने सुना होगा दल्हा पहाड़। ठीक है दोस्तों, दल्हा पहाड़ में मेले का आयोजन होता है। ठीक है, और दल्हा पहाड़ कहाँ पे है तो आपको याद रखना है जांजगीर। ठीक है दोस्तों, जांजगीर जिले में, जांजगीर चांपा जिले में स्थित है। ठीक है, कौन सा पहाड़? दल्हा पहाड़। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए, 10 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन के सिलसिले में बिलासपुर में निम्नलिखित में से किन नेताओं की गिरफ्तारी हुई? कौन कौन नेताओं की गिरफ्तारी हुई दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, ऑप्शन को अच्छे से पढ़िए, उसके बाद यहाँ पे आपको सही विकल्प का चयन करना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दो, ए सी डी। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देख लेते हैं क्या क्या नाम निकल के आया है। ऑप्शन में आपने टिक किए थे दोस्तों ए, सी और डी। ठीक है, अमर सिंह सहगल, यदुनंदन प्रसाद श्रीवास्तव और डॉक्टर रामचरण राय। ठीक है दोस्तों, ये तीन नाम हैं, बी नहीं है। ठीक है, ये तीनों गिरफ्तार हुए थे। ठीक है दोस्तों, अमर सिंह सहगल, यदुनंदन प्रसाद श्रीवास्तव और डॉक्टर रामचरण राय। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इनके साथ साथ और भी नेता गिरफ्तार हुए थे, कौन कौन है उसका भी नाम देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए, 10 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन के सिलसिले में बिलासपुर से गिरफ्तार प्रमुख नेता। ठीक है, ये तो देख लिए पहले नंबर पे यदुनंदन प्रसाद, सेकंड भी आपने देख लिए अमर सिंह सहगल, तीसरे नंबर का भी देख लिए डॉक्टर रामचरण राय। ठीक है, अब यहाँ से देखिए चौथे नंबर का राम गोपाल तिवारी, पाँचवें नंबर पे है गणेश प्रसाद, छठवें नंबर पे है मुकुंद राव चितले और सातवें नंबर पे है दोस्तों चिंतामणि राव और तलवार। ठीक है, इतने नाम आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन दोस्तों आधुनिक इतिहास से है, ठीक है, और इतिहास से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बड़ा टॉपिक है प्राचीन इतिहास, मध्य इतिहास और आधुनिक इतिहास, तीनों को आपको पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, तभी आप हिस्ट्री से जितने भी क्वेश्चन आएगा उसको आप अच्छे से कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों मैंने डेडिकेट वीडियो अपलोड किए हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो यहाँ से जाकर आप लोग देख सकते हैं। और साथ ही साथ मैंने ई बुक भी लॉन्च किया है 450 प्लस क्वेश्चन का। ठीक है दोस्तों, 450 प्लस क्वेश्चन आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा। साथ ही साथ हर क्वेश्चन में आपको एक्स्ट्रा फैक्ट देखने को मिलेगा। जैसे इस क्वेश्चन में हमने इतने सारे फैक्ट देखे हैं, उसी प्रकार से हर क्वेश्चन में आपको देखने को मिलेगा। मतलब 450 प्लस क्वेश्चन है तो लगभग 2000 क्वेश्चन बनेगा। ठीक है, तो आप ई बुक डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में सेकंड नंबर का लिंक दिया गया है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखिए, बस्तर के छिंदक नाग राजवंश के पहले राजा का नाम क्या था? क्या नाम था दोस्तों? यहाँ पे प्रमुख राजा का नाम दिए गए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, नृपति भूषण। आपको याद रखना है दोस्तों, क्वेश्चन बन सकता है छिंदक नागवंश का संस्थापक कौन है? नृपति भूषण। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। और अगर अंतिम के बारे में पूछा जाता है तो अंतिम कौन है दोस्तों? हरिश्चंद्र देव। ठीक है दोस्तों, अंतिम ये है हरिश्चंद्र देव और संस्थापक कौन है? नृपति भूषण। ये आपको याद रखना है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इस राज्य की डोंडी लोहारा जमींदारी में निम्नलिखित में से किस वर्ष में किसान आंदोलन हुआ? किस वर्ष हुआ है दोस्तों? जल्दी से अपना आंसर दीजिए। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। अगर आपसे इस आंदोलन के नेतृत्वकर्ता पूछा जाता है तो आपको नाम याद रखना है दोस्तों, नाम क्या है? नरसिंह प्रसाद अग्रवाल। ठीक है दोस्तों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपको नाम याद रखना है नरसिंह प्रसाद अग्रवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इस राज्य के पुनाराम निषाद का संबंध निम्न में से किससे है? किससे दोस्तों? खेल से है, संगीत से है, हस्तकला से है या फिर राजनीति से है? कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, संगीत। एक क्वेश्चन यहाँ से और बनता है दोस्तों, आपको याद रखना है किसका है? पंडवानी। ठीक है, पंडवानी में कौन सा शैली? वेदमती शैली। सेपरेट पूछा जाता है। ठीक है दोस्तों, वेदमती शैली। पुनाराम निषाद का संबंध संगीत से है, संगीत में किसमें? पंडवानी में। ठीक है, पंडवानी में वेदमती शैली का गायन करते हैं। क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ में प्रथम जिलेदार के रूप में किनकी नियुक्ति हुई? किनकी हुई है दोस्तों? यहाँ पे नाम दिए हुए हैं, फटाफट अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, कृष्ण राव अप्पा। अगला क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ में पूर्ण विवाह को सामान्यतः निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? कौन से नाम से जाना जाता है दोस्तों?
जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, चूरी पहराई। जनजाति से संबंधित क्वेश्चन है दोस्तों। जनजाति के रिगार्डिंग हमने सेपरेट वीडियो अपलोड किए हैं, साथ ही साथ हमने ई बुक भी पब्लिश किए हैं। ठीक है, ई बुक का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट नंबर में मिल जाएगा और वीडियो का लिंक दोस्तों यहाँ पे आई बटन में दे दूंगा, यहाँ से जाकर आप लोग देख सकते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जशपुर जिले में वनों को किस नाम से जाना जाता है? क्या नाम से जाना जाता है दोस्तों? यहाँ पे नाम दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, डाब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राज्य बनने के बाद 2016 के ओलंपिक खेल में भाग लेने वाली पहली छत्तीसगढ़ी खिलाड़ी थी कौन थी दोस्तों? सभा अंजुम, नीता डुमरे, नेहा बजाज या फिर रेणुका यादव। नाम दिए हुए हैं दोस्तों, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, रेणुका यादव। अगला क्वेश्चन देखिए, भैरमगढ़ वन्य जीव उद्यान की स्थापना कब की गई थी? कौन से वर्ष में किया गया था दोस्तों? ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, उन्नीस सौ तिरासी। अगर जिले पूछा जाता है दोस्तों कौन से जिले में स्थित है, तो आपको याद रखना है दोस्तों बीजापुर। ठीक है, बीजापुर में स्थित है भैरमगढ़ वन्यजीव उद्यान। अगर क्षेत्र पूछा जाता है तो आपको याद रखना है दोस्तों एक सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर। ठीक है, एक सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर है, कहाँ पे? बीजापुर में। समय अगर पूछा जाता है तो उन्नीस सौ तिरासी। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लैको औष्णिक विद्युत प्लांट की वर्तमान क्षमता है कितनी है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं 800 मेगावाट, 500 मेगावाट, 600 मेगावाट या फिर 300 मेगावाट। एम डब्ल्यू का मतलब है मेगावाट। ठीक है दोस्तों, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, 300 मेगावाट। ये क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों करंट अफेयर के दृष्टिकोण से, अभी ये चर्चा में है। ठीक है, यहाँ पे छापा पड़ा था, इस कारण आपको याद रखना है। और एग्जाम में जाने से पहले आर्थिक सर्वेक्षण देख के जाना है, क्योंकि ये बढ़ सकता है। ठीक है दोस्तों, निरंतर बढ़ने की प्रक्रिया रहती है। ठीक है, इसे बढ़ाने का प्रयास किया जाता है, तो आप लोग आर्थिक सर्वेक्षण देख कर जाइएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Rajiv Gandhi super thermal power station निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? कौन से जिले में है दोस्तों? दुर्ग है, बस्तर है, रायपुर है या फिर बिलासपुर है? जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, बिलासपुर। यहाँ से एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है दोस्तों, आपको याद रखना है एनटीपीसी। ठीक है, एनटीपीसी सीपत, एनटीपीसी सीपत का नाम बदल के Rajiv Gandhi super thermal power रखा गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पंचायती राज से क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार सरपंच पद हेतु न्यूनतम आयु कितनी निर्धारित की गई है? कितनी वर्ष है दोस्तों? 18 वर्ष है, 21 वर्ष है, 20 वर्ष है या फिर 25 वर्ष है? जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, 21 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ की किस रियासत में उन्नीस सौ उनचालीस में लगानबंदी आंदोलन हुआ? कौन से रियासत है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, छुई खदान। अगला क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ सरकार का आदिवासी अनुसंधान और प्रशिक्षण संस्थान मौजूद है, कहाँ पे है दोस्तों? रायपुर में है, रायगढ़ में है, बिलासपुर में है या फिर जगदलपुर में है? कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, रायपुर में। यहाँ से और क्या क्वेश्चन बन सकता है तो आपको याद रखना है दोस्तों, देश के पंद्रहवें, ठीक है, आदिवासी अनुसंधान है। कितने नंबर के? पंद्रहवें। अगर स्थापना के बारे में पूछा जाता है तो आपको याद रखना है दोस्तों दो सितंबर, ठीक है, दो सितंबर 2004 ये स्थापना वर्ष है, दो सितंबर 2004। क्रम कितने हैं? पंद्रहवें नंबर के। कहाँ पे है? रायपुर में। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए,
बस्तर के 1910 के भूमकाल विद्रोह में कौन सी रानी शामिल हुई थी? कौन सी रानी शामिल हुई थी दोस्तों?
तो यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए दोस्तों, एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, इसका आंसर आप लोग को डिटेल से कमेंट बॉक्स में देना है। अगर वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है या डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर आपका कोई सजेशन है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक खुश रहे, दूसरों को भी खुश रखें। जय हिंद।